ही गाइज गुड मॉर्निंग एंड वेलकुम बेक टू मैं न्यू व्लॉग और कैसे हैं आप सब भी हम सब भी एक दम बढ़िया है तो देखिए सुबह का टाइम हो गया है और आज के व्लॉग के शुरुआ थो रही है मेरी कीचन से तो खानवाना बनके रेडी है मेरा और आ आज मैंने खाने में बनाया है राजमा चावल तो जैसा कि कलके ममी जी भी आ गया है तो वह भी बाहर बैठा है ममी जी पापा जी बाकी जो गैस्ट आया है वह अभी सो रहे हैं नहीं उठे हैं तो यह रही मेरी दाल इधा और साथ में चावल भी बनके रह दिया है बाकी आ मांखी बंदोरी यह दो पहर की तीन बज रहे हैं गाइज और देखिए बारिश फिर से शुरू हो गए आज अभी तो हलकी हलकी बूना बांदी लगी है और पीछे के बाद आप देख रहे होंगे बहुत जोरू से आई है तो मम्मी जी तो देखिए पीछे लग गया है काम प बारिश का मजा लेते हैं वाकि सच में किसी ने कमेंड भी कर रहा था कि बारिश रहे है पर बहुत से लोगों का बहुत नुकसान हो रहा है पर क्या कर सकता है अब यह तो एक ऐसी चीज है जिसको कोई नहीं रोक सकता तो बस आप खुदी सेफ रहें सुरक्षित रहें अप टो वाहर तो बारिश पड़िए और जैसा की आजसे की सौफण का महिना बहुत है तो मध लडा बोलते हैं कि जो सुहांगे होती है उनको ऐसे महन दी लगानी चाहिए तो हमने भी सच तो अच्छा सा थो में लगा लगारी है तो अश्मान होझा शाहा हां यह एज शी बदा और ये रितुने तो कैसी लगी आपको महंदी? इची है ठीक लगी? ठीक है अब पापाची सुए है इधर पापाची भी बैठे है मम्मीजी मम्मीजी ने तो लगा लिया ना बताओ आप बताओ आपनी महंदी लगाई थी प्रो मम्मीजी शुला गए थे तो वाम भी लगा लिया फिक्की हो लिया तच में बचादी नवाद लगाने थी और इनने भी लगाना शुरू कर दी अथ में मैंने भी अपने हाथ हो में तो अभी शुरू की है अभा की जब पूरी लग जाएगे उसके बाद आपको बताती हूँ मेरे हाथों में भी महंदी लगके रेडी है तो यह देखिए वैसे मैं महंदी बहुत कम लगाती हूँ मुझे लगाने नहाती तो मैंने फोन में एक डिजाइन लेखा और ऐसे लगाती पर चलो बढ़िये ही लगी है वैसे बाकि आप कमेंट शक्सन में भी बताना की कैसी लगी है और मौसम भी देखिए अभी एकदम से साफ भी हो गया धूप भी लगी एकदम से बारिश एकदम से धूप तो बैठें अभी अंदर बाकि इसका सुखने देती हूँ अभी फिर शाम का टाइम भी हो गया और डिनर भी रेडी करना है पापा जी बना ले इदर सुझी का हलवा तो आज पापाजी के हाथ का हलवा खाएंगे गाईज देखिए बहुत बुरा टाइम आगे आज कल बहुने हाथों में में दिलारा से रखिया है और ससुझी देखिए सबी के हाथों में देखिए मेंदी लग चुकी है और इनके हाथों में तो ज्यादा अच्छी लगी है उन्हें बहुत अच्छी लगाई है में देखिए में देखिए और दिनर टाइम आज दिनर में बनने वारी है भिंदी की सबची और चपाती तो करते हैं फड़ा फड़ दिनर रेड़ी में बढ़ी पार चर चो कारेणा देखिए में देखिए और बनने आज देखिए और उन्हें देखिए और दिनर चाप़ी है और झालते हैं और देखिए अगले दिन की शुरुवात होगी है बहुत ही प्यारी सूबा के साथ और साथी खाने के साथ तो खाने में जो आज बना हुआ है मैंने साथ में चावल और सभी बैठें खाने के लिए बाकी पापाजी यह क्या लेकिया है इतनी सारी मिर्ची अकेले तो निए खाने वाले हो अब सारी तो अब भी खाना खा लेते हैं बाकी का फिर बाद में लेखेंगे चाम का टाइम हो गया है और देखिए हाथों में कपड़े पगड़के रखे हैं यह कपड़े धोई थे दिनको और जैसे धोई उसके बाद थोड़ी देर इतनी जोरोगी बारिश पड़ी थोड़ी देर बहुत जोरोगी खीड़कियों के अंदर में से भी पानी आ गया था तो इनको डालना था सुखने को फिर बारिश के वज़े से नहीं डाल पाए और उसके बार देखिए सदलनी मौसम साफ धूप वैसे ही लगी बारिश तो ऐसे आती है एकदम से अपने दर्श्रन देके जाती है और वापिस तो बैस इन कप यह कपड़े तो डाल दिये पीछे सुखने के लिए वैसे तो अभी शाम के पांच बरस रहा है तो सुखेंगे तो यह नहीं वैसे स्पिन तो करती होते है मशीन में बट फिर भी थोड़ी बहुत दूप तो चाहिए होती है इस टेम ऐसा होता है हलकी फुलकी हवा लग जात इससे अगला दिन शुरू और पीछे देखिया सोनिय भी आगी यह मैं मान गई हुई थी कई दिनों से तो अभी आगई वापिस बाकी इस टाइम रोज जो है बारिश आ जाती है तो अभी भी वैसे हवा भी लगे क्या पता पढ़े ना पढ़े पर रोज होती इस टाइम फ और महंकाई तो आपने देखी होगी दुकानों में जो सबजी का रेट पूछो तो वह इतने बारी रेट तो इधर जो है हमने खीरा भी लगा के रखा था साथ में जो की अभी लग गया है तो देख री थी मैं अभी तो यह देखिये दो खीरे लग गया है मैंने सूचे एक है दो है बाकी यह बैंगन जो है यह तो सदा बहार है लगती रहते हैं चलिए गाइस अभी फिर से खानवाना खाके फ्री होगे और यह वाला व्लॉग मेरा तीन दिन चला तो मैं तो आगे अभी रूम में बाकी अभी वह बैठ हैं बार वह थोड़ी दिर बार दी सोएंग मुझे तो लगे नहीं तो मैं चलती हूँ आप करिए अपनी बातचीत बाकी ओकी तो करते हैं इस वाले भी व्लॉग का एंड अगर आपको मेरा यह व्लॉग अच्छा लगा होगा तो लाइक कर देना शेयर कमेंट और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना बाकी मिलेंगे क से नए व्लॉग के साथ तब तक आप अपना ध्यान रखना सीफ रहना सुरक्षित रहना ओके वाइब एटी क्या है